Friends, मैं Monika, आपकी gardener dost। आज आपसे बात करूँगी कि हमारे घर में कई बार को जो ladders वगैरह हैं वो ऐसे ही पड़ी रहती हैं और मतलब जगह भी घेरती हैं और स्पेशली फ्लैट्स में ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, जगह भी वो घेर रही हैं और खूब सारी जगह घेरती हैं, उनको फोल्ड करके रखो और सुंदर भी नहीं लगता रखा हुआ है कोने में फोल्ड करी हुई। तो हम आज मैं दिखाऊंगी आपको कि जो आपके पास ladder पड़ी हो उसको आप किसी, अगर आपके पास ऐसी सीढ़ी कोई पड़ी हुई है तो उस पर आप प्लांट्स कैसे रख के, जैसे बरामदे में, बालकनी में, इवन ड्राइंग रूम में भी आप उसको रख के ना और इतना खूबसूरती से सजा सकते हैं लिविंग रूम में भी कि वो लगेगा ही नहीं कि आपके कोई। और जब आपको use करना है उस पे से गमले हटाएं और आप उसको use कर लें और वापस रख के दोबारा से गमले अरेंज कर लें, तो वो एक्स्ट्रा जगह नहीं घेरेगी आपकी जगह में और खूबसूरती भी बढ़ाएगी। तो चलिए देखते हैं मैंने कैसे तैयार की है ladder. तो देखिए ये एक सीढ़ी है मेरे यहाँ और इसको मैंने किस तरह से तैयार किया है। garden में भी आप अगर इस किसी कोने में इस सीढ़ी को लगाते हैं तो कितनी खूबसूरत लगेगी। वैसे आपको लगता है एक सीढ़ी है फोल्ड करके रखी हुई है और ऐसे आप इसको सजाते हैं तो कितनी खूबसूरत लगती है। जब काम आए तो इन गमलों को हटा दें, काम लें, क्योंकि ऐसी सीढ़ियों का काम तो रोज पड़ता नहीं है। देखिए इसमें मैंने क्या-क्या लगाया आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये रेलिंग प्लांटर है, ये रेलिंग प्लांटर्स हैं इस तरह के जो होते हैं। ये देखिए ये रेलिंग प्लांटर यहाँ पे लगा दिए। अच्छा एक यहाँ पे भी लगा सकते हैं हम रेलिंग प्लांटर, मैंने लगाया नहीं है। देखिए इसके साथ जो ये मैनुअल आया हुआ है ये भी ऐसे लगा हुआ है। और देखिए या ऐसा ये दो रेलिंग प्लांटर आपको दिख रहे हैं, एक रेलिंग प्लांटर यहाँ पे एक और लगा सकते हैं आप, या इसी के साथ का एक और यहाँ लगाएंगे तो पूरा ऐसे दिखाती हूँ आपको। अगर इसके साथ का ही इसको मैं ऐसे करके कंटिन्यूएशन में लगाऊं तो ऐसे आपको ऐसे तीन कंटिन्यूएशन में ऐसे ऐसे रेलिंग प्लांटर तीन लग जाएंगे, है ना। मेरे पास ये दो ही हैं तो मैंने अभी दो ही लगाए हैं, तो दो लगाए हैं तो एक बीच वाला नहीं देख के ये दो दिखा रही हूँ आपको। और यहाँ पे आप कोई हैंगिंग बास्केट भी टांग सकते हैं, जैसे मैंने ये हैंगिंग बास्केट साइड्स में देखिए टांगी है। अभी क्या है ये मेरी तैयार हो रही हैं, जो मैच्योर हैंगिंग बास्केट्स हैं वो तो ऑलरेडी मेरी लगी हुई हैं, ऊपर उतार के लगाने की बजाय ये जो तैयार हो रही हैं इनमें से ही मैंने आपको दिखाया है। और ये उस दिन मैंने आपके सामने बनाई थी पर्पल हार्ट्स की। तो ऐसे हैंगिंग बास्केट्स लगा सकते हैं आप। और यहाँ पर ऐसे रेलिंग प्लांटर और जैसे दो यहाँ लगा दें, दो यहाँ नीचे भी लगा सकते हैं, और बीच में यहाँ पर भी आप हैंगिंग बास्केट भी टांग सकते हैं। इस जगह भी इवन ये देखिए, ये जो आपको दिख रही है ये वाली रॉड, आप एक एक दो हैंगिंग बास्केट्स अलग अलग लेंथ में यहाँ भी टांग सकते हैं। तो आपको इतनी स्पेस मिलती है यहाँ पर गमले लगाने की। और इवन देखिए ये जो सीढ़ी है ना, ये भी अंदर से यूँ है, होल्ड करती है ये। अगर आप यहाँ पे भी कोई हैंगिंग बास्केट ऐसे लगाना चाहते हैं, ऐसे अंदर जगह बनी हुई है, यहाँ भी लगा सकते हैं कोई हैंगिंग बास्केट्स। और टॉप पे देखिए मैंने यहाँ पे सिंगोनियम रखा है, उस साइड से ये अच्छा दिखेगा। पत्तियां इसकी थोड़ी बर्न हो रही हैं, मैंने पहले भी दिखाया था, धूप में पड़ा है थोड़ा ये, इसलिए अभी तो मैं आपको ये अरेंजमेंट दिखा रही हूँ बना के। ये देखिए छोटे छोटे सिंगोनियम रखे हुए हैं। फिर मैंने ये जेड के बोनसाई इसमें रख दिए हैं। सिंगोनियम बड़ा वर्सेटाइल प्लांट है हमारे garden के लिए, वो छोटे बड़े हर साइज में मिलता है। ये देखिए बुद्धा जी बैठे हैं ट्री के नीचे आराम से। और ये देखिए इसमें मैंने ये जेड लिख के लगाया हुआ है। इसका ये देखिए रूट कितनी अच्छी खूबसूरत खूबसूरती से ये रूट आ रही है इसकी। देखिए एक ये देखिए जेड का ये डक है, इसमें एक ये फाइलोडेंड्रॉन है। धूप जून आ गया ना, अब ये धूप खाने लग गए हैं। और ये अगेन जेड लगाया हुआ है। इसमें आप पूरा बोनसाई भी लगा सकते हैं सारे में, जो भी प्लांट आपको अच्छा लगे। मैंने अलग अलग इसलिए लगा के दिखाया है कि आप कुछ भी लगा सकते हैं इसमें। इसमें देखिए ये एक सेंसिवेरिया की वैरायटी है, देखिए सेंसिवेरिया की एक वैरायटी है, ये पौधा लगाया हुआ है मैंने देखिए। और ये अरेलिया देखिए, अरेलिया की एक कटिंग देखिए इसमें मैंने लगाई हुई है, ये देखिए। ये फिर सिंगोनियम लगा दिया है। सिंगोनियम में अब आपको ना ऐसे पीले पत्ते मिलने शुरू होंगे। और फिर ये सेंसिवेरिया है, इसके साथ भी और बहुत जगह क्रिएट होती है ऐसी ladder जब आप लगाते हैं, ऐसी सीढ़ी आप लगाते हैं। देखिए अभी मैं यहाँ भी और सामान लगा सकती हूँ और बीच बीच में और टांग सकते हैं हम। इस साइड भी मैं और हैंगिंग बास्केट टांग सकती थी, उस साइड दो हैंगिंग बास्केट मैंने टांगी हैं। तो ये जो सीढ़ी है ये आपको एक ना पूरा स्टैंड का काम भी करती है। आप इसमें हैंगिंग बास्केट्स भी टांग सकते हैं, रेलिंग प्लांटर भी लगा सकते हैं, छोटे प्लांट भी लगा सकते हैं, बोनसाई भी लगा सकते हैं, हर तरह का वैरायटी ऑफ प्लांट आप लगा सकते हैं। इधर सामने से अगर मैं दिखाऊं तो ये और भी ज़्यादा सुंदर लगता है इधर।
और अभी क्या है, आपको पीछे दूसरे प्लांट्स की ग्रीनरी दिखती है तो ये बहुत ज़्यादा उभर नहीं रहा है, लेकिन हमें जो आंखों से दिख रहा है ना, ये बहुत खूबसूरत दिख रहा है इस टाइम। पीछे वो ग्रीनरी से शायद मर्ज हो रहा हो, लेकिन ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। ये इस तरह से आप क्रिएट कर सकते हैं आपके garden में। ऐसा लग रहा है जैसे कोई स्टैंड बनाया हुआ है स्पेशली हमने पौधों को रखने के लिए। देखिए आप, तो इस तरह से आप कोई भी सीढ़ी को यूज कर सकते हैं। अगर कलर फेड है तो उसको कलर कर लें। मेरी तो ये रेड कलर की फेमिलिया की <laughs> आती है वो वाली है, ये हम यूज़ करते हैं कोई कील वील लगाने के लिए या कोई काम होता है तो ऊपर हाइट पे चढ़ने के लिए। तो देखिए ऐसा लग रहा है ये, आप भी इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.